इस महीने आ सकता है पीएफ खातों में ब्याज, EPFO ने दी बड़ी जानकारी। PF अकाउंट इंटरेस्ट, पीएफ खाताधारक अपने अकाउंट में ब्याज के पैसों का इंतजार कर रहे हैं। EPFO द्वारा दी गई जानकारी के मुताबिक जल्द ही पीएफ खातों में सरकार द्वारा ब्याज के पैसे भेजे जा सकते हैं। PF अकाउंट इंटरेस्ट, भारत में जिनमें नौकरी पेशा लोग हैं, सबके पीएफ खाते होते हैं। पीएफ खाता धारक EPFO द्वारा संचालित किया जाता है। पीएफ भविष्य के लिए एक बहुत अच्छी बचत योजना होती है। इसमें हर महीने सैलरी का 12 प्रतिशत हिस्सा जमा होता है। इसके साथ ही इस योजना में नियोक्ता द्वारा भी योगदान दिया जाता है। पीएफ खाते में सरकार द्वारा अच्छा खासा ब्याज भी दिया जाता है। सालाना ईपीएफओ फाइनेंशियल ईयर के आखिर में पीएफ खाताधारकों के अकाउंट में ब्याज जमा किया जाता है। इस साल भी पीएफ खाताधारक अपने अकाउंट में ब्याज के पैसों का इंतजार कर रहे हैं। EPFO द्वारा दी गई जानकारी के मुताबिक जल्द ही पीएफ खातों में सरकार द्वारा ब्याज के पैसे भेजे जा सकते हैं। चलिए जानते हैं पूरी खबर। जुलाई में आ सकते हैं ब्याज के पैसे। पीएफ खाता धारकों अपने खातों में ब्याज के पैसों का इंतजार कर रहे हैं। कर्मचारी भविष्य निधि संगठन यानी EPFO द्वारा इसे लेकर बड़ा अपडेट जारी किया है। EPFO ने इस बारे में अपडेट देते हुए बताया है कि पीएफ खाता धारकों के खाते में जुलाई के महीने तक ब्याज के पैसे भेजे जा सकते हैं। हालांकि इसके लिए अभी आधिकारिक घोषणा नहीं हुई है, लेकिन जल्द ही वित्त मंत्रालय द्वारा आधिकारिक जानकारी दी जा सकती है। सेंट्रल बोर्ड ऑफ ट्रस्टीज ने इस साल फरवरी में फाइनेंशियल ईयर 2024 के लिए 8.25 परसेंट प्रतिशत की मंजूरी दे दी है। अब जल्द ही पीएफ खाता धारकों का इंतजार खत्म हो सकता है। कैसे पता करें पैसे आए या नहीं? आप चाहें तो आप EPFO के आधिकारिक पोर्टल के जरिए अपनी पासबुक चेक करते हैं, जहां आप पता कर सकते हैं आपके खाते में ब्याज के पैसे आए हैं या नहीं। आप चाहें तो खाते में अपने रजिस्टर्ड नंबर से शून्य एक एक दो दो नौ शून्य एक चार शून्य छः या नौ नौ छः छः शून्य चार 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 दो पाँच पर मिस्ड कॉल देकर भी पीएफ खाते में बैलेंस चेक कर सकते हैं। इसके साथ ही आप रजिस्टर्ड नंबर से एन एफ ओ एन टाइप कर सात सात तीन आठ दो नौ नौ आठ नौ नौ इस नंबर पर मैसेज भेजकर भी बैलेंस पता कर सकते हैं। पोर्टल से ऐसे चेक करें।
EPFO के पोर्टल से अपनी बैलेंस चेक करने के लिए सबसे पहले आपको आधिकारिक वेबसाइट www.epfindia.gov.in पर जाना होगा। इसके बाद आपको वहां अपना uan नंबर और पासवर्ड दर्ज करने के बाद कैप्चा भरना होगा। इसके बाद आप होम पेज पर दिख रहे आ सर्विसेज के टैब पर क्लिक करें। वहां drop down menu for employees के ऑप्शन को सेलेक्ट करें। इसके बाद मेंबर पासबुक के ऑप्शन पर क्लिक करें। आपको ईपीएफ बैलेंस दिख जाएगा। यह भी पढ़े, व्हाट्सएप से ही हो जाएगी फ्लाइट की टिकट बुक। इस एयरलाइन कंपनी ने शुरू की नई सुविधा। EPS पचानवे पेंशन धारकों की बैठक समाप्त। सात पाँच शून्य शून्य प्लस दा को लेकर मीटिंग में लिया गया बड़ा फैसला। सरकार आई सकते में भोपाल में आज सेवानिवृत्त कर्मचारी भविष्य निधि कल्याण समिति EPS पचानवे की एक महत्वपूर्ण मीटिंग संपन्न हुई। इस मीटिंग की अध्यक्षता राष्ट्रीय कार्यकारी अध्यक्ष श्री भीमराव डोंगरे ने की और विशेष अतिथि के रूप में राष्ट्रीय उपाध्यक्ष श्री पी एन पांडे उपस्थित थे। मध्य प्रदेश इकाई के अध्यक्ष चंद्रशेखर परसाई ने इस मीटिंग का आयोजन किया। मीटिंग में पास हुआ प्रस्ताव। मीटिंग में एक प्रमुख प्रस्ताव पारित किया गया जिसमें यह निर्णय लिया गया कि केंद्र सरकार को कोश्यारी कमेटी की रिपोर्ट और अन्य मांगों को पूरा करने के लिए चार महीने का समय दिया जाएगा। अगर सरकार इस समय सीमा में मांगे पूरी नहीं करती है तो दिसंबर में नई दिल्ली में बड़े पैमाने पर आंदोलन किया जाएगा। एक कोश्यारी कमेटी की रिपोर्ट। पेंशन में वृद्धि। कमेटी की सिफारिश के अनुसार ईपीएफ पेंशन भोगियों को प्रतिमाह तीन हजार रुपये पेंशन और इस पर महंगाई भत्ता दिया जाना चाहिए। मेडिकल सुविधाएं। पेंशन भोगियों को उचित मेडिकल सुविधाएं भी प्रदान की जानी चाहिए, जिससे वे अपने स्वास्थ्य का बेहतर तरीके से ख्याल रख सकें। हायर पेंशन के आवेदन। हायर पेंशन के आवेदनों के लिए समय सीमा निर्धारित करने का अनुरोध केंद्र सरकार से किया जाएगा, ताकि अधिक से अधिक पेंशन भोगी इसका लाभ उठा सकें। दो, वर्तमान कर्मचारियों के लिए जागरूकता। वर्तमान में कार्यरत कर्मचारियों के लिए ईपीएफ पेंशन के संबंध में जागरूकता फैलाने का निर्णय लिया गया, जिससे वे समय रहते अपने पेंशन संबंधी अधिकारों और लाभों के बारे में सही जानकारी प्राप्त कर सकें। महत्वपूर्ण वक्ताओं के विचार। मीटिंग में कई प्रमुख वक्ताओं ने अपने विचार प्रस्तुत किए और संगठन के कार्यों की सराहना की। वक्ताओं में शामिल थे हेमंत कपूर, अजय श्रीवास्तव, अनिल बाजपेयी, ए के निगम, पी के परिहार, श्याम सुंदर शर्मा, श्रीमती संजना रिछारिया, महेश चंद्र उपाध्याय, महेश मालवीय, जे पी गौड़, पुंडलिक पांडे। भविष्य की योजनाओं की जानकारी। श्री भीमराव डोंगरे ने सभा को संबोधित करते हुए संगठन के विभिन्न प्रयासों की जानकारी दी। चंद्रशेखर परसाई ने संगठन की भविष्य की योजनाओं पर विस्तृत जानकारी प्रदान की। उन्होंने बताया कि संगठन किस प्रकार अपने कार्यों को अधिक प्रभावी बनाने के लिए नए कदम उठा रहा है और pension भोगियों के हित में क्या-क्या योजनाएं बनाई गई हैं। आभार प्रदर्शन। मीटिंग के अंत में गजेंद्र कोठारी ने सभी उपस्थित सदस्यों का आभार व्यक्त किया। उन्होंने मीटिंग को सफल बनाने के लिए सभी का धन्यवाद किया और संगठन के भविष्य के प्रयासों में सहयोग की अपील की। निष्कर्ष। इस मीटिंग ने स्पष्ट कर दिया कि सेवानिवृत्त कर्मचारी भविष्य निधि कल्याण समिति EPS पचानवे pension भोगियों की समस्याओं को हल करने और उनके हितों की रक्षा के लिए प्रतिबद्ध है। केंद्र सरकार पर दबाव डालने और आंदोलन की योजना बनाकर संगठन अपने उद्देश्यों को पूरा करने की दिशा में महत्वपूर्ण कदम उठा रहा है। EPS पचानवे pension में मिलते हैं ये फायदे। देखें इसकी पूरी पात्रता। EPS पचानवे pension में मिलते हैं ये फायदे। अगर आप कहीं नौकरी करते हैं तो आप ईपीएफ खाता धारक हैं। ऐसे में आपको EPFO की कर्मचारी pension योजना, Employee पेंशन स्कीम के बारे में भी पता होना चाहिए। केंद्र सरकार ने कर्मचारी भविष्य निधि और विविध प्रावधान अधिनियम उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ बावन का उन्नीस की धारा छह अ के तहत कर्मचारी pension योजना उन्नीस सौ पंचानवे EPS पेंशन फंड की शुरुआत की थी। EPS पचानवे pension में मिलते हैं ये फायदे। EPFO के मुताबिक यह कर्मचारी pension योजना Employee पेंशन स्कीम 16 नवंबर उन्नीस सौ पंचानवे से लागू हुई थी। यह योजना उन सभी कंपनियों और अन्य प्रतिष्ठानों के कर्मचारियों पर लागू होती है जिन पर कर्मचारी भविष्य निधि और विविध प्रावधान अधिनियम उन्नीस सौ बावन लागू होता है। EPFO की EPS उन्नीस सौ पंचानवे योजना के तहत 1 सितंबर 2014 से न्यूनतम एक हजार रुपये EPS पेंशन पेंशन फंड की सुविधा शुरू की गई थी। Employee पेंशन स्कीम एलिजिबिलिटी। अगर आप इस कर्मचारी pension योजना Employee पेंशन स्कीम का लाभ उठाना चाहते हैं तो आपको EPFO का सब्सक्राइबर होना जरूरी है। किसी भी EPFO subscriber यानी सदस्य की सैलरी से हर महीने एक तय रकम ईपीएफ खाते में जमा होती है। इसमें से आठ दशमलव तीन तीन फीसदी रकम pension मद में जाती है।
साथ ही EPS पचानवे पेंशन योजना के तहत EPS पेंशन पेंशन फंड पाने के लिए कर्मचारी को कम से कम 10 साल की सर्विस पूरी करनी होती है। इस योजना के तहत रिटायरमेंट की उम्र अट्ठावन साल है। ईपीएफ सदस्य 50 साल की उम्र से कम दर पर अपना EPS भी निकाल सकता है। EPS पचानवे पेंशन में मिलते हैं ये फायदे। कर्मचारी की मृत्यु की स्थिति में भी सदस्य के परिवार का कोई सदस्य EPS पेंशन पेंशन फंड पाने का पात्र हो जाता है। अगर कर्मचारी मृत्यु के समय तक सदस्य था तो परिवार के सदस्यों को अधिकतम छह लाख रुपए तक का लाभ मिलता है। कर्मचारी पेंशन योजना, एम्प्लॉय पेंशन स्कीम के अनुसार अगर सदस्य का कोई परिवार नहीं है, है तो सदस्य की मृत्यु होने पर नॉमिनी को आजीवन पेंशन मिलती रहेगी। अगर कोई ईपीएफ सदस्य यानी कर्मचारी अट्ठावन साल की उम्र से पहले 10 साल तक सेवा नहीं दे पाता है तो वह अट्ठावन साल की उम्र में पूरी रकम निकाल सकता है। यहाँ यह बताना जरूरी है कि रिटायरमेंट के बाद उसे मासिक EPS पेंशन पेंशन फंड का लाभ नहीं मिलेगा। Employee pension scheme latest update. एक नवंबर को EPFO ने अपने उन सब्सक्राइबर्स को कर्मचारी पेंशन योजना, एम्प्लॉय पेंशन स्कीम के तहत जमा रकम निकालने की अनुमति दे दी जो छह महीने से कम समय में रिटायर हो रहे हैं। भाषा की खबर के मुताबिक फिलहाल कर्मचारी भविष्य निधि EPFO subscribers को अपने कर्मचारी भविष्य निधि खाते में जमा रकम निकालने की अनुमति है, अगर उनकी सेवा के छह महीने से कम समय बचा है। श्रम मंत्रालय के एक बयान के अनुसार सीबीटी ने सरकार से सिफारिश की है कि छह महीने से कम सेवा अवधि वाले सदस्यों को उनके कर्मचारी पेंशन योजना, एम्प्लॉय पेंशन स्कीम खाते से निकासी की सुविधा दी जानी चाहिए। EPS पचानवे हायर पेंशन पर सेल, इस्पात मंत्रालय को जगाइए, एरियर न मिलने से कर्मियों में आक्रोश। सेल के वेतन समझौते में देरी और उनतालीस माह के एरियर की अदायगी न होने से सेवानिवृत्त कर्मचारियों और उनके परिवारों में असंतोष बढ़ा है। सीटू जिला संयोजन समिति के संयोजक एम एस शांत कुमार ने इस मुद्दे पर नाराजगी जताई और प्रबंधन से जल्द समाधान की मांग की है। सीटू जिला संयोजन समिति के संयोजक और बीएसपी सेवानिवृत्त एम्प्लाइज वेलफेयर एसोसिएशन के उपाध्यक्ष एम एस शांत कुमार ने सेल सेल में वेतन समझौते में हुई देरी पर नाराजगी जताई है। उन्होंने कहा कि यह समझौता 1 जनवरी 2017 से लागू होना था, लेकिन आर्थिक लाभ 1 अप्रैल 2020 से लागू किया गया। इससे जनवरी 2017 से मार्च 2020 तक के एरियर से कर्मचारी वंचित रह गए हैं।
आर्थिक तौर पर महत्वपूर्ण। शांत कुमार ने बताया कि उनतालीस माह का एरियर न केवल वर्तमान में कार्यरत कर्मियों के लिए बल्कि उन सेवानिवृत्त कर्मियों और उनके परिजनों के लिए भी महत्वपूर्ण है, जिनकी इस दौरान मृत्यु हो चुकी है। यह वेतन समझौता उनके लिए भी महत्वपूर्ण है क्योंकि जनवरी 2017 के बाद सेवानिवृत्त हुए कर्मियों का अधिकार बने वेतनमान से ग्रेच्युटी और सीपीएफ में वृद्धि, हायर पेंशन के लिए योगदान में वृद्धि, निधन हुए कर्मियों की पत्नियों को ईएफपीएस के अंतर्गत मिलने वाली राशि में वृद्धि। सेल प्रबंधन से मांग सेल प्रबंधन से मांग की गई है कि वे जनवरी 2017 के बाद निधन हुए कर्मियों की पत्नियों को ईएफपीएस के अंतर्गत मिलने वाली राशि को वेतन समझौते के आधार पर रिवाइज करें। इसके साथ ही मेडिक्लेम प्रीमियम में 10 से 15 परसेंट की बढ़ोतरी को देखते हुए प्रबंधन से पूर्व कर्मचारियों को राहत देने की भी मांग की गई है। हाल की घोषणाएं। सेल ने हाल ही में घोषणा की है कि अप्रैल 2020 से अक्टूबर 2021 के बीच निधन हुए कर्मचारियों की पत्नियों को रिवाइज्ड बेसिक प्लस डीए मिलेगा। इसके लिए संबंधित परिवारों को बीएसपी सेक्टर पाँच कार्यालय से संपर्क करने का निर्देश दिया गया है। वेतन समझौते में देरी और एरियर की अदायगी न होने से सेल भिलाई के सेवानिवृत्त कर्मचारी और उनके परिवारों में असंतोष बढ़ता जा रहा है। इस स्थिति को जल्द से जल्द सुलझाना आवश्यक है ताकि पूर्व कर्मचारियों को उनका हक मिल सके और वे आर्थिक रूप से सुरक्षित महसूस कर सकें। EPFO मेंबर पेंशन बेनिफिट्स, जानें कितनी पेंशन मिलेगी आपको। ईपीएफओ पेंशन योजना के तहत सदस्य अट्ठावन वर्ष की आयु और 10 वर्षों की अंशदायी सदस्यता पूरी करने पर पेंशन के हकदार बन जाते हैं। यदि सदस्य 50 वर्ष की आयु में सेवानिवृत्त होता है तो वह घटी दरों पर पेंशन ले सकता है। पेंशन की गणना पेंशन योग्य सेवा और औसत वेतन के आधार पर होती है। अधिक जानकारी के लिए www.epfindia.gov.in पर जाएं। नमस्कार, आज हम आपके लिए लाए हैं एक महत्वपूर्ण जानकारी जिससे आप अपने भविष्य को सुरक्षित कर सकते हैं। ईपीएफओ कर्मचारी भविष्य निधि संगठन ने अपनी कर्मचारी पेंशन योजना को 16 नवंबर उन्नीस सौ पंचानवे से लागू किया। यह योजना 1971 की परिवार पेंशन योजना का स्थान लेती है, जिसमें सिर्फ सदस्य की मृत्यु के बाद ही परिवार को पेंशन मिलती थी।
लेकिन नई योजना के तहत अब सदस्य खुद भी pension पाने के हकदार होते हैं। चलिए विस्तार से जानते हैं इस योजना के बारे में। pension योजना के प्रावधान। EPFO की कर्मचारी pension योजना के अंतर्गत सदस्य को pension पाने के लिए कुछ शर्तें पूरी करनी होती हैं। दस वर्षों की अंशदायी सदस्यता। एक सदस्य को pension का हकदार बनने के लिए न्यूनतम दस वर्षों तक अंशदान करना होता है। अट्ठावन वर्ष की आयु। सदस्य अट्ठावन वर्ष की आयु पूरी करने पर pension ले सकता है, चाहे वह सेवा में हो या न हो। पचास वर्ष की आयु में pension. यदि कोई सदस्य पचास वर्ष की आयु पूरी करने के बाद नौकरी छोड़ता है तो वह भी pension का हकदार होता है। लेकिन इस स्थिति में pension की दरें कम होती हैं। पचास वर्ष की आयु में सेवानिवृत्त होने पर pension में चार परसेंट प्रतिवर्ष की दर से कमी की जाएगी। pension की गणना कैसे होती है? pension की गणना दो मुख्य आधारों पर होती है। pension योग्य सेवा, जितने वर्षों तक सदस्य ने pension फंड में अंशदान किया है। सेवानिवृत्ति से पूर्व के साठ माह का औसत वेतन। कितनी pension मिलेगी आपको जानें। यदि आप जानना चाहते हैं कि आपको कितनी pension मिलेगी तो आप हमारी वेबसाइट www.epfindia.gov.in पर जाकर ऑनलाइन सर्विसेज बॉक्स में उपलब्ध EDLI pension calculator का उपयोग कर सकते हैं। यहाँ आप अपना विवरण दर्ज करके अपनी pension की सही राशि का अनुमान लगा सकते हैं। विशेष बोनस। यदि किसी सदस्य की pension योग्य सेवा 20 वर्ष या उससे अधिक है तो उसे दो वर्षों का बोनस भी दिया जाता है। घटी दरों पर pension. सामान्यतः अट्ठावन वर्ष की आयु पर सदस्यों को pension दी जाती है, किंतु यदि कोई सदस्य 50 वर्ष की आयु पूरी करने के बाद और अट्ठावन वर्ष की आयु पूरी करने से पहले रिटायर हो जाता है तो उसे घटी दरों पर pension दी जाएगी। pension को स्थगित करना। सदस्य यदि अट्ठावन वर्ष के बाद 60 वर्ष की आयु तक pension को स्थगित करता है तो उसे उनसठ वर्ष की आयु पर 4% और 60 वर्ष की आयु पर 8% की वृद्धि के साथ pension मिलेगी। pension फंड में अंशदान जारी रखना। यदि 10 वर्षों की pension योग्य सेवा पूरी हो चुकी हो और सदस्य अट्ठावन वर्ष के बाद भी नौकरी में है तो वह 60 वर्ष की आयु तक pension फंड में अंशदान जारी रख सकता है। इससे उसकी pension की गणना में अट्ठावन वर्ष के बाद की सेवा और वेतन भी शामिल होंगे, जिससे अधिक pension मिलेगी। तो यह थी जानकारी EPFO pension योजना के बारे में। आशा है आपको यह जानकारी उपयोगी लगी होगी।
इस तरह की और जानकारी के लिए जुड़े रहें।